हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले CG open school के पेपर के पूरे सॉल्यूशंस। तो यहाँ पर हम राजनीति विज्ञान का सॉल्यूशन देखने वाले हैं, यानी Political Science का। तो पूरा यहाँ पर सॉल्यूशन देखेंगे Political Science का। इसके साथ ही यदि आप चैनल पे नए हो और आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पर आपको सारे विषयों के सीजी ओपन बोर्ड स्कूल के जो है पूरे सॉल्यूशन सभी विषयों के मिलने वाले हैं। साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिए जल्दी से और दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए ताकि आपके फ्रेंड्स की भी हेल्प हो सके। तो यहाँ पर वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और साथ ही Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, उसके लिए आपको Telegram ग्रुप का नाम जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसके पहले यदि आपने Hindi, English और बाकी विषयों के नहीं लिखे हैं तो लिख लीजिए फटाफट से। आपको हमारे चैनल पे पूरे एक से लेकर पूरे कंप्लीट answer पूरे कंप्लीट मिल जाएंगे, इसलिए आपको वीडियो को देखना है और फटाफट से आंसर्स को लिख लेना है। चलिए प्रश्न क्रमांक एक का अ से शुरू करते हैं। तो इसके पहले प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा? जे डब्ल्यू गार्नर। यहाँ पर आपका उत्तर लिख लेना, जे डब्ल्यू गार्नर हो जाएगा। चलिए दूसरे प्रश्न का उत्तर है तो यहाँ पर कितनी अवधि हो जाएगी? छह वर्ष इसका सही answer है। अगला प्रश्न है तो इसका answer क्या आ जाएगा? उपयुक्त सभी, यानी कि ऑल ऑफ द अबव, ये सारे answer इसके कंप्लीट हो जाएंगे। चलिए चौथा प्रश्न देख लेते हैं। इसका उत्तर होगा परमाणु हथियारों रहित संसार का। यहाँ पर क्या होगा? चौथा, ये जो आपका answer है इस प्रकार से होगा। चलिए पांचवा answer क्या हो जाएगा? लोकसभा। तो ये खंड अ है, इसके पांच
क्या पढ़ाई में आपको आते हैं डाउट्स? तो पाँच सेकंड्स में डाउटनट के साथ करो इन्हें आउट। बस अपने सवाल की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो Solution पाओ। फिर चाहे आपका सवाल Physics, Chemistry, मैथ्स, Biology का हो, CBSE, UP, Bihar, Madhya Pradesh या अन्य स्टेट बोर्ड्स का हो, यहाँ तक कि कक्षा छः से बारहवीं, IIT-JEE और NEET का सवाल हो, सभी सवालों के वीडियो Solution बस पाँच सेकंड्स में आपको मिलेंगे डाउटनट ऐप पर। इसके साथ ही डाउटनट ऐप पर चल रही है इंडिया की number one daily online video classes, वो भी English और Hindi मीडियम में, जहां पूरा कोर्स पढ़ाया जा रहा है। तो आज ही जाकर इन कोर्सेज का हिस्सा बनिए और डाउटनट ऐप इंस्टॉल कीजिए।
लोकसभा। तो ये खंड अ है, इसके पांच प्रश्नों के उत्तर यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। खंड ब को देख लेते हैं। चलिए खंड ब के प्रश्नों के उत्तर देखते हैं। तो खंड ब में पढ़ते हैं तो पहले प्रश्न का उत्तर क्या है? सरकार हो जाएगा पहले प्रश्न का उत्तर। दूसरा प्रश्न है, इसका उत्तर क्या होगा? सामान्य। खंड ब चल रहा है हमारा। चलिए तीसरा प्रश्न है, इसका उत्तर क्या हो जाएगा? नब्बे। Hindi, English का कंप्लीट Solution मिल चुका है, इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सभी विषयों के कंप्लीट के पूरे Full Solution एक ही वीडियो के लिए आपको इसी चैनल पे मिलेंगे, इसलिए सब्सक्राइब जरूर करें। आ, तीसरे का answer हो जाएगा नब्बे। चौथे का answer क्या हो जाएगा? राष्ट्रीय। यहाँ पर आपको लिख लेना। चलिए पांचवे का उत्तर देख लेते हैं। पांचवे का उत्तर क्या हो जाएगा? सेवेंटी एट, यानी अठहत्तर यहाँ पर उत्तर हो जाएगा। तो ये खंड अ और खंड ब कंप्लीट है। चलिए अगला खंड देख लेते हैं किस प्रकार से आपको दिया गया है। अ ब कंप्लीट हो गया, स देख लेते हैं। तो खंड स की ओर बढ़ते हैं, जो कि है क्या? सत्य और असत्य, यानी ट्रू फॉल्स यहाँ पर आपको लिख लेना। तो पहला क्या है? सत्य हो जाएगा, और दूसरे का उत्तर क्या हो जाएगा? असत्य। इसी प्रकार से तीसरा क्या हो जाएगा? सत्य। तो अब बढ़ते हैं जो चौथा और पांचवा, ये दोनों कैसे होंगे? सत्य। तो चौथा भी सत्य हो जाएगा और पांचवा भी। तो ये खंड स यानी सत्य असत्य यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं। आगे देख लेते हैं खंड द है।
जहाँ पर आपको सही जोड़ी मिलान के लिए दी गई है, कॉलम अ है और कॉलम ब है। तो कॉलम अ को कॉलम ब से मिलान करना है जो सही हो, तो ये आपका खंड द है। चलिए पहले जो मिलान होगा वो किससे होगा, राज्यपाल की नियुक्ति कितने वर्षों के लिए होती है, पाँच वर्ष के लिए, फिर अगले पाँच वर्ष बाद फिर से नियुक्ति होती है। तो ये मिलान किससे हो जाएगा, पाँच वर्ष। मतदान का अधिकार किन्हें होता है, कितनी वर्ष से उम्र वालों को होता है, तो यहाँ पर अठारह वर्ष के जो होते हैं उनको क्या होता है, मतदान का अधिकार प्राप्त है। स्टील प्लांट है कहाँ पर है, छत्तीसगढ़ के भिलाई में स्थित है, छत्तीसगढ़ राज्य में। तो यहाँ पर स्टील प्लांट का बहुत बड़ा कारखाना है। चलिए चौथा है शीत युद्ध। शीत युद्ध किसके मध्य हुआ था, तो अमेरिका और रूस के मध्य यहाँ पर हुआ था। तो ये चौथा का मिलान शीत युद्ध का अमेरिका रूस से हो जाएगा। तीसरा है जिलाधीश के कार्य, कौन करता है जिलाधीश के कार्य, तो प्रशासन पर नियंत्रण, ये कार्य है इसका, जिलाधीश का जो कार्य है उसको ये करना होता है कि वो क्या करे, प्रशासन पर नियंत्रण करे, ये उसके प्रमुख कार्यों की सूची में से एक है। तो ये आपको लिख लेना है। और ये यहाँ पर जो हमारा पूरे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सॉल्यूशन होता है, इसके बाद पार्ट सेकंड है वो भी जल्द आएगा, पूरा वीडियो में आपको कंप्लीट सॉल्यूशन मिल जाएगा। इसलिए चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले, ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन जा सके, कोई भी वीडियो आए तो सबसे पहले आपको मैसेज जाए और आप फटाफट से सारे आंसर्स को कंप्लीट कर सको। साथ ही वीडियो को शेयर कर दीजिए जल्दी से अपने फ्रेंड्सों के, दोस्तों के साथ में भी फटाफट से जल्दी से जल्दी शेयर करें। और साथ ही साथ आपको वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे पहली बार आए हो और आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथ ही टेलीग्राम ग्रुप है, उसके लिए आपको दिया गया है नाम टेलीग्राम ग्रुप का, डिस्क्रिप्शन में जाना है आपको वहाँ से और ज्वाइन हो जाना है। और वहाँ पर आपको और भी सब्जेक्ट्स की लिंक दी गई, यदि आपने कोई आंसर कंप्लीट नहीं किया तो फटाफट से जाकर आपको वो भी आंसर कंप्लीट कर लेना है। तो मिलते हैं ऐसे नए वीडियो में, वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thanks for watching.
चलिए इसके आगे के प्रश्नों को देख लेते हैं किस प्रकार से यहाँ पर आपको दिए गए हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार क्या है? इसका उत्तर आपको लिखना है। तो ये आपका उत्तर हो जाएगा सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, मतलब जो 18 वर्ष के आयु कर लेते हैं कंप्लीट, उन्हें मतदान की जो है वो यहाँ पर अनुमति दे दी जाती है, तो मतदान का अधिकार उन्हें प्राप्त है। चलिए प्रश्न क्रमांक दूसरा है, जो छत्तीसगढ़ राज्य का गठन कब हुआ और इसका उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है? तो यहाँ पर आपको उत्तर लिख लेना है, छत्तीसगढ़ राज्य का गठन एक नवंबर दो हज़ार को हुआ, बिलासपुर में इसका क्या है, उच्च न्यायालय स्थित है। ये उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, शहरी स्थानीय निकाय के प्रमुख दो कार्य लिखे। तो शहरी स्थानीय निकाय के प्रमुख दो कार्य, शहर में गली मोहल्ले में स्ट्रीट लाइट की व्यवस्था और साफ सफाई की व्यवस्था करना, शहरी वासी में संपत्ति कर और जल कर की वसूली करना, ये इसके दो कार्य हो गए। क्वेश्चन नंबर पाँच है, जनमत निर्माण में आने वाली जो बाधा है उसको लिखना है। तो दो बाधा है, उदासीन रवैया और निरक्षरता, ये सर्वाधिक बाधा है जो आती है। अगला है संप्रदायवाद के दो कारण लिखे। तो इसके कारण है सबसे पहला समाज में फैला अंधविश्वास और दूसरा अशिक्षा। सातवां है पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के भारत सरकार द्वारा किए गए दो उपाय आपको यहाँ पर लिखना है। तो दो उपाय में सबसे पहला है वृक्षारोपण और दूसरा है प्रदूषण रोकथाम अधिनियम। तो ये यहाँ पर हो जाएगा, दोनों उपाय लिख दीजिए। चलिए आठवां नंबर का है मानव अधिकार के सार्वभौमिकरण से आप क्या समझते हैं? तो यहाँ पर आपको लिखना है कुछ प्राचीन राष्ट्रीय चार्टर तथा यूरोप के संविधान में अधिकारों की घोषणा सम्मिलित करने के संकेत मिलता है। यहाँ धारणा कोई नई नहीं है, प्राचीन के चार्टर में जो है यहाँ पर वर्णन किया गया है, तो सन भी दिए गए हैं सोलह सौ
नब्बे और पंद्रह सौ उनासी में ये ट्रेन संघ ब्रिटिश अधिकार किसमें शामिल की गई थी बात। वीटो पावर निषेध अधिकार से क्या आशय है? तो ये आपका उत्तर हो जाएगा वीटो पावर निषेध अधिकार जो यहाँ पर दिया गया है। तो इसके बारे में भी आपको यहाँ पर वर्णन लिख लेना है, जो प्रस्ताव है इसके बारे में बताया गया। चलिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन है सी टी बी टी का पूरा नाम क्या है? तो सी टी बी टी का पूरा नाम यहाँ पर है व्यापक परमाणु परीक्षण प्रतिबंध संधि, इसको कहा जाता है। इसको ही कॉम्प्रेसिव टेस्ट बैंड ट्रीटी कहा जाता है। यह एक ऐसा समझौता है जिसके जरिए परमाणु परीक्षणों को प्रतिबंधित किया गया है। प्रश्न क्रमांक ग्यारहवा देख लेते हैं, नौकरशाही क्या है? तो नौकरशाही का उत्तर यहाँ पर आपको लिखना है, नौकरशाही एक ऐसी संस्था या प्रशासनिक प्रणाली को परिभाषित करने के लिए प्रयोग किया जाने वाला शब्द है जिसमें गैर निर्वाचित व्यक्तियों को संस्था के संचालन का काम सौंपा जाता है। संस्था के नकारात्मक अर्थ है क्योंकि दमनकारी शासन प्रणाली जैसे पूर्ण राजशाही को नौकरशाही का उदाहरण माना जाता है। ये हो गया क्वेश्चन नंबर ग्यारह। क्वेश्चन नंबर बारह है, केंद्रीय सतर्कता आयोग का संक्षिप्त गठन लिखिए। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सीवीसी को सेंट्रल विजिलेंस कमीशन कहा जाता है, विजिलेंस। तो ये यहाँ पर इसका उत्तर हो जाएगा जो सिफारिश संस्थानम समिति उन्नीस सौ बासठ से चौंसठ तक के इसके द्वारा की गई थी। तो यहाँ पर ये जो है महत्वपूर्ण है। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह है, वैश्वीकरण के बुरे प्रभाव लिखिए। तो वैश्वीकरण के लाभों का असमान वितरण, विकसित देशों में आय की बढ़ती असमानताएं, रोजगारों का नुकसान, बहुराष्ट्रीय कंपनियों के प्रसार और श्रम के मुक्त आवागमन के कारण विकसित देशों में ऐसी धारणाओं को बल मिला है कि विकासशील देशों के श्रमिकों के कारण विकसित देशों में रोजगारों का नुकसान हुआ है। क्वेश्चन नंबर बारह, राज्य सरकार में तीन अंतर लिखिए। राज्य सरकार और सरकार में तीन अंतर आपको कहा गया है, तो यहाँ पर जो उत्तर है वो आपको इस प्रकार से लिखना है। राज्य स्थायी होते हैं परंतु सरकार का स्थायी नहीं होता। यहाँ पर राज्य और सरकार दोनों में आपको अंतर पूछा गया, तो सबसे पहले राज्य जो है वो अलग है, सरकार अलग। तो सरकार विशेष समुदाय पर नियंत्रण रखती है परंतु राज्य जो है वो केवल नियंत्रण रखता है। और सरकार निश्चित समय बाद बदल सकती है परंतु राज्य कैसा रहता है, स्थिर रहता है। राज्य हमेशा ही रहेगा, सरकारें हर साल बदलती, हर पाँच सालों में बदल जाती है। प्रश्न नंबर पंद्रह, बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख से क्या समझते हैं? तो बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख यहाँ पर है, तो इसके पॉइंट वाइज उत्तर भी हो जाएगा, जैसे कि रीट के द्वारा न्यायालय ऐसे व्यक्ति को जिसे निरुद्ध किया गया है या कारावास में रखा गया है, न्यायालय के समक्ष उपस्थित करा सकता है। इसका पहला पॉइंट यहाँ पर हो जाएगा। निरोध प्रक्रिया के उल्लंघन में जैसे निरुद्ध व्यक्तियों को विहित समय के भीतर मजिस्ट्रेट के समक्ष उपस्थित होना है। दूसरा हो जाएगा गिरफ्तारी का आदेश, और तीसरा किसी व्यक्ति को किसी प्राइवेट व्यक्ति ने निरुद्ध किया हो, मतलब जो यहाँ पर पर्सनल है वो वाली चीज़ें यहाँ पर बताई गई है। तो यहाँ पर अगला है तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन की तीन विशेषताएं लिखना है। तो तीनों प्रमुख विशेषता हो जाएगी। संशोधन के अंतर्गत पंचायत को पहली बार संवैधानिक दर्जा दिया गया है और नई पंचायती राज अधिनियम के अनुसार ग्राम सभा को संवैधानिक स्तर पर मान्यता मिली है। साथ ही इसे पंचायत व्यवस्था का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बना दिया गया है।
तीसरा उत्तर हो जाएगा, यह तीन स्तरों ग्राम पंचायत, क्षेत्र पंचायत और जिला पंचायत पर चलने वाली व्यवस्था है। अब अगला उत्तर है प्रश्न क्रमांक सत्रह। प्रश्न क्रमांक सत्रह है, भारत में किन्हीं तीन प्रमुख राष्ट्रीय दलों के नाम। तो तीन प्रमुख बहुत फेमस जो दल है वो है भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी, दूसरी है कांग्रेस और तीसरी है बहुजन समाज पार्टी। ये प्रचलित पार्टी है। अब क्वेश्चन नंबर अठारह देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर अठारह भी इसी प्रकार से आपको यहाँ पर दिया गया है। तो अठारह में महिलाओं के लिए आरक्षण का महत्व। तो सबसे पहला है महिलाएँ पुरुषों के बराबर है, उन्हें अधिकार प्राप्त हुआ है। महिलाओं को सरकारी पदों पर पुरुष के बराबर पद प्राप्त हुआ है। और यदि महिला है तो आजकल आरक्षण के कारण सर्वोच्च पदों पर, आरक्षण के ही कारण महिलाएँ बहुत सारे पदों पर हैं। नौकरशाही के तीन लक्षण चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले है कार्यों का तर्कपूर्ण विभाजन, तकनीकी विशेषज्ञता, कानूनी सत्ता। ये तीनों क्या है, महत्वपूर्ण है कानूनी यहाँ पर। चलिए ये हो गए नौकरशाही के लक्षण। आगे है जो बीस भारत के प्रथम राष्ट्रपति का नाम लिखते हुए संविधान की प्रस्तावना लिखिए। तो जो हमारे स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति जो थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद से संविधान की प्रस्तावना इस प्रकार से है। चलिए देख लेते हैं, बहुत महत्वपूर्ण है संविधान की प्रस्तावना, इससे बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आ, हम भारत के लोग, यहाँ पर इसका तात्पर्य है कि भारत एक प्रजातांत्रिक देश है और भारत के लोग सर्वोच्च संप्रभु है, अतः भारतीय जनता को जो अधिकार मिले हैं वही संविधान का अधिकार है। अर्थात दूसरे शब्दों में भारतीय संविधान भारतीय जनता को ही समर्पित है। दूसरा है संप्रभुता। इस शब्द का आशय है कि भारत ना तो किसी अन्य देश पर निर्भर है, ना ही किसी अन्य देश का डोमिनियन है और इसके ऊपर और कोई शक्ति नहीं है। मतलब भारत जो है वो सर्वोच्च है और यह अपने आंतरिक और बाहरी मामलों का निस्तारण स्वयं स्वतंत्र रूप से करेगा। चौथा है समाजवादी। समाजवादी शब्द का आशय ऐसी संरचना है जिसमें उत्पादन के मुख्य साधनों, पूंजी, जमीन, संपत्ति आदि पर सार्वजनिक स्वामित्व का नियंत्रण के साथ वितरण में समतुल्य सामंजस्य हो। अगला है पंथ निरपेक्ष। पंथ निरपेक्ष राज्य शब्द का स्पष्ट रूप से संविधान में उल्लेख नहीं किया गया है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि संविधान के निर्माता ऐसे ही राज्य की है। चलिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस, टिप्पणी लिखना है कि जो स्वतंत्रता का अधिकार है, शिक्षा और संस्कृति संबंधी अधिकार है। तो नॉन ऑप्शन क्लोज उसको कहा जाता है, क्लॉज जो है, तो ये मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता है। इसमें जो क्लॉज शामिल है यानी अधिकार जो यहाँ पर है वो देख सकते हैं। तो यहाँ पर ए और बी पॉइंट में दिए गए अनुच्छेद उन्नीस दो के तहत, उन्नीस जो सेकंड है उसके तहत भारतीय संविधान के प्रथम संशोधन द्वारा सम्मिलित की गई थी। ये भी आपको बी पॉइंट भी इसमें नोट कर लेना, तो ये बी वाला पॉइंट भी नोट हो जाएगा। इसी के साथ में आप यहाँ पर देख सकते हैं जो नेक्स्ट में 124 ए के तहत यहाँ पर दिया गया है, ये भी जो है आपको पॉइंट इसमें नोट करना है। और साथ में शिक्षा में संस्कृति का अधिकार है, तो ये भी वर्णन आप कर सकते हैं, जैसे कि पंडित नेहरू का उद्देश्य यहाँ पर जो प्रस्ताव उसमें बताया गया है, तो ये भी आप इसमें लिख सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर बाईस का उत्तर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस है, लोकसभा अध्यक्ष की चार शक्तियाँ लिखिए। तो लोकसभा सदस्य की चार शक्ति है, आ, इसको व्यवस्थापिका संबंधी शक्ति कहेंगे सबसे पहली।
तो प्रत्येक विधेयक को विधि बनाने के पूर्व लोकसभा की स्वीकृति आवश्यक है। राज्यसभा में यदि कोई विधेयक पुनः स्थापित किया गया तो उस विधेयक को भी लोकसभा द्वारा पारित किया जाना आवश्यक है। ये पहली शक्ति। दूसरा, कार्यपालिका पर नियंत्रण की शक्ति, यानी कि power of control of the executive. तो भारतीय संविधान के द्वारा संसदीय शासन व्यवस्था की स्थापना की गई है, यहाँ पर ही आपको पूरा वर्णन लिखना पड़ेगा। वित्तीय शक्ति यानी फाइनेंशियल स्ट्रेंथ जिसको कहेंगे हम, ये भी क्षमता इनके पास में है। ये इसको मनी बिल वगैरह जो धन विधेयक प्राप्त होते हैं तो ये भी देख सकते हैं। पावर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल एमेंडमेंट, तो ये भी किसकी है, संवैधानिक संशोधन की शक्ति, मतलब कभी भी संविधान में संशोधन किया जा सकता है, ये सारी शक्तियाँ इनको प्राप्त है। तो क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस जो है, एक आदर्श नागरिक होने के नाते पर्यावरण प्रदूषण को आप किस प्रकार से रोक सकते हैं? तो आप निम्नलिखित तरीके से रोक सकते हैं। सबसे पहले कचरे का निस्तारण यानी निपटारा जिसको कहेंगे, सही तरीके से करना होगा। घर में सूखा और गीला कचरा अलग रखें, इनका यदि आपने सही तरीके से कर लिया तो ये चीज़ें क्या हो जाएगी आपके लिए परफेक्ट हो जाएगी। चलिए, वृक्षारोपण को बढ़ावा देना बहुत अच्छा कार्य है। यदि आप वृक्षों को लगाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा वृक्ष को महत्व देंगे और वृक्षों की कटाई को रोकेंगे तो इससे आप बहुत अच्छे तरीके से वर्षा होगी और इससे पूरा पर्यावरण का संतुलित कंप्लीट होगा, यानी कि ऑक्सीजन की कमी भी नहीं होगी। समय समय पर मोटर वाहनों को जनरल चेकिंग करना आवश्यक है, क्योंकि इससे ज़्यादा धुआं निकलता है, ये पर्यावरण को प्रदूषित करते हैं। तो समय यदि गाड़ियों की सर्विसिंग समय पर नहीं हो पाती तो वो अत्यधिक खराब होने लगता है और इससे बहुत धुआं भी निकलने लगता है कई बार। जितना आवश्यक हो पानी उतनी ही पानी का उपयोग करें, व्यर्थ में पानी ना बहाए, ये सबसे अधिक जरूरी ये है महत्वपूर्ण, जिसको आप लेकर बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। यदि आप पानी का का मूल्य जान लेते हैं तो बहुत बड़ी अच्छी बात है। चलिए, गांधी जी की राम राज्य की अवधारणा क्या थी? क्वेश्चन नंबर चौबीस, ये आपको देखना है। इसका उत्तर देख लेते हैं। उत्तर भारत में राम राज्य के शब्द के अर्थ को लेकर कई भ्रांतियां रही है। कई विद्वान इस शब्द के प्रयोग से बचते रहे हैं। राम राज्य से बहुत लोग बचते हैं, जैसे राम जो भगवान है उनका राज्य था या नहीं, अभी तक बहुत लोगों के मन में यही है। लेकिन जो बात करें तो यहाँ पर पूरा आपको बताया गया है गांधी जी के शब्दों की जो भ्रांतियाँ इसमें बताई गई है वो देख सकते हैं आप। राम राज्य संबंधी वक्तव्यों का पुनर्पाठ इस मायने में बहुत महत्वपूर्ण हो सकता है। राजनीतिक दुरुपयोग वगैरह इसमें सब कुछ वर्णन दिया गया है, पूरा आपको इसमें लिख देना। और साथ ही जो गांधी जी की दांडी मार्च यात्रा थी उसमें भी है, दांडी मार्च के दौरान ही ऐसी भ्रांतियों के निवारण के लिए उन्हें 20 मार्च 1930 को हिंदी पत्रिका नवजीवन में स्वराज्य और रामराज्य शीर्षक से एक लेख लिखना पड़ा था महात्मा गांधी जी को। इसमें गांधी जी ने कहा था, स्वराज्य के कितने ही अर्थ क्यों न किए जाए तो भी मेरे नज़दीक तो उसका त्रिकाल सत्य एक ही अर्थ है और वह है रामराज्य। यदि किसी को रामराज्य शब्द बुरा लगे तो मैं उसे धर्मराज्य कहूँगा। रामराज्य शब्द का भावार्थ है कि उसमें गरीबों की संपूर्ण रक्षा होगी, सब कार्य धर्मपूर्वक किए जाएंगे और लोकमत का हमेशा आदर किया जाएगा। सच्चा चिंतन यहाँ पर वही बताया गया है। तो पूरा वर्णन आप देख सकते हैं, बालक, बूढ़ों, स्त्री के सभी धर्मों के लोगों में आज भी मौजूद है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस यहाँ पर है, निम्नलिखित टिप्पणी लिखी है उपनिवेशवाद यूनिसेफ की भूमिका। चलिए ये देख लेते हैं।
तो जो उपनिवेशवाद है, इसका अर्थ होता है किसी समृद्ध और शक्तिशाली राष्ट्र द्वारा अपने विभिन्न हितों को साधने के लिए किसी निर्बल किंतु प्राकृतिक संसाधनों से परिपूर्ण राष्ट्र के विभिन्न संसाधनों का शक्ति के बल पर उपभोग करना। उपनिवेशवाद में उपनिवेश की जनता एक विदेशी राष्ट्र द्वारा शासित होती है, उसे शासन में कोई राजनीतिक अधिकार नहीं होता। आगरन साकी के अनुसार वे सभी क्षेत्र उपनिवेशों के तहत आते हैं जो विदेशी सत्ता द्वारा शामिल है, शासित है। जिनको जो विदेश के लोग हैं वो संभाल रहे हैं, वो सत्ता इसके कंटिन्यू में आती है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, पूरा लिखना है आपको इस प्रकार से। और यदि आप चैनल पे पहली बार आए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आपको सभी विषयों के कंप्लीट Full Solution इसी चैनल पे मिल रहा है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में वीडियो को जल्दी से शेयर कर दो ताकि आपके सभी फ्रेंड्स की भी हेल्प हो सके। साथ ही Telegram ग्रुप पर पीडीएफ शेयर की हुई है तो आपको Telegram ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना है। इसके लिए आपको Telegram ग्रुप का नाम जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो फटाफट से जाइए और ज्वाइन हो जाइए। यहाँ पर इस प्रकार से आपको यूनिसेफ की पूरी भूमिका द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जो तबाह हुए देश के बच्चों और माताओं के बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो ये देख सकते हैं आप, बच्चों को पहला अधिकार यहाँ पर बताया गया। और उन्नीस सौ छियालीस में यूनिसेफ का बहुत महत्व रखता है। यहाँ पर अलग अलग इनके जो ब्रांड एम्बेसडर है वो भी अलग अलग बनाए जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस देख लेते हैं, ट्वेंटी सिक्स, चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है और निर्वाचन आयोग के चार कार्य लिखना है। तो जो तो जो मुख्य चुनाव आयुक्त है इनका कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? छः वर्ष का। और यहाँ पर आयु जो है पैंसठ साल की लगती है। तो जो पहले आ, होता है उनका अन्य चुनाव आयुक्तों का कार्यकाल छः वर्ष या आयु बासठ साल आ, इस प्रकार से होती है। और वेतन भारत के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के समान ही इनका होता है। निर्वाचन आयोग के कार्य पूछे गए तो निर्वाचन आयोग के चार कार्य हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं निर्वाचन आयोग के राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, संसद, राज्य विधानसभा के चुनाव का पर्यवेक्षण, निर्देशन तथा आयोजन करवाने का मुख्य कार्य करता है। अब इसके देखिए कुछ प्रमुख जो कार्य दूसरा लिख सकते हैं, निर्वाचन आयोग निर्वाचक नामावली तैयार करता है, किस किस का निर्वाचन होगा वो सारी नामावली ये तैयार करते हैं। राजनीतिक दलों का पंजीकरण मान्यता प्रदान करते हैं। और साथ ही यहाँ पर देख सकते हैं आप जो अयोग्य सांसद है, विधायक है, उनकी भी यहाँ पर होती है, सारी चीज़ों को राज्यपाल को लेकर सलाह देता है। चलिए प्रश्न क्रमांक सत्ताईस और आखिरी अंतिम प्रश्न है आपका। और सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि Cg open school के सभी विषयों के आपको कंप्लीट Full Solution इसी चैनल पे मिल रहा है, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले, वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। भारत और चीन के बीच उन्नीस सौ पैंसठ में हुए युद्ध के कारण लिखना है। तो देखिए युद्ध के कारण जो है सबसे पहला यहाँ पर उसका प्रमुख मुद्दा क्या था, कश्मीर। और भारत और पाकिस्तान के मध्य सबसे बड़ा जो प्रमुख मुद्दा है वर्तमान में भी यहाँ पर कश्मीर मुद्दा यहाँ पर गरमाया है। तो ये इस प्रकार से देख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा गया पूरा आपको वर्णन करना है। सिंधु नदी जल विवाद मुद्दा, ये 1960 में जो सिंधु नदी समझौता हुआ था, इसके अंतर्गत जो समझौता हुआ था उसमें क्या प्रॉब्लम थी कि जो सिंधु, झेलम और चिनाब है पाकिस्तान की नदियों के रूप में, जबकि सतलज, रावी और व्यास, तो ये नदियों को भारत के नियंत्रण को स्वीकार किया गया। परंतु यहाँ पर कुछ आपत्तियां भी दर्ज की गई। यहाँ पर देख सकते हैं आप सियाचिन विवाद, और एक जो पॉइंट में है वो सियाचिन विवाद लिखना है। और अगला है आतंकवाद। आतंकवाद प्रमुख मुद्दा है, वर्तमान में भी ये मुद्दा सबसे प्रमुख है। आतंकवादियों का जो संगठन है ये भी जो कार्यरत है, इस कारण यहाँ पर बहुत सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। अब जो आखिरी मुद्दा है वो है चीन पाक आर्थिक गलियारा। ये भी बहुत कुछ यहाँ पर कॉरिडोर की बात करें तो चीन के जिगजियांग जो क्षेत्र है इसमें पाकिस्तान के बलूचिस्तान राज्य में स्थित ग्वादर पतन से जोड़ता है। ये कॉरिडोर जो है भारतीय सुरक्षा के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती भी है। तो ये पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन हमारा राजनीति विज्ञान का हो चुका है। आज के इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर वन से लेकर क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन तक राजनीति विज्ञान के यानी Political science के सारे क्वेश्चन के answer कंप्लीट कर दिए। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, जल्दी से शेयर कर दो अपने दोस्तों में, फटाफट से Telegram ग्रुप ज्वाइन कर लो पीडीएफ के लिए। और आप साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना है आपको, क्योंकि सभी विषयों के सॉल्यूशन एक ही चैनल पर आपको मिल रहा है, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, दोस्तों में भी शेयर करें। तो मिलते हैं ऐसे नए वीडियो में, वीडियो को लाइक शेयर करें। Thanks for watching.